नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल नोट्स वाला पर। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, हमने यूनिट नंबर फ़र्स्ट कर लिया बीएससी फोर्थ सेम की आज हम करेंगे यूनिट नंबर सेकंड जिसका नाम है Lanthanides और एसिटेनाइड्स। दोस्तों, ये क्या होते हैं? ये एफ़ ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, जिसमें जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है वो एंटर करता है एफ़ ऑर्बिटल के अंदर। तो चलिए दोस्तों, इसको शुरू करते हैं। F block elements are the elements in which last electron enters in the f orbital. The last electron is added to the third to the outermost energy level, that is n minus two f. मतलब जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होता है वो एफ़ ब्लॉक एलिमेंट्स के में होता है, एफ़ ऑर्बिटल के अंदर एग्जिस्ट करते हैं, इसलिए उनको हम एफ़ ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। Lanthanides और एसिटेनाइड्स दो सीरीज है दोस्तों जिनको हम एफ़ ब्लॉक एलिमेंट्स कहते हैं। इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होता है वो N minus two F orbital के अंदर क्या करता है, एग्जिस्ट करता है। इसके अंदर अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के अंदर टोटल दो सीरीज होती है। सबसे पहली है Lanthanides और सेकंड होती है एसिटेनाइड्स। पहले हम पढ़ेंगे Lanthanides को। Lanthanides में क्या होता है, the series involving the filling of four F orbitals following lanthanum L A is called lanthanide series. मतलब वो सीरीज जिसके अंदर जो फोर एफ ऑर्बिटल्स होते हैं उनके अंदर इलेक्ट्रॉन फिल होता है उसको हम Lanthanides कहते हैं। इसमें सबसे पहला होता है हमारे पास लैंथेनम, जिसका जेड बराबर 57 यानी कि एटॉमिक नंबर 57 से स्टार्ट होते ही है। इसके अंदर टोटल 14 एलिमेंट्स आते हैं। इनको हम रेयर अर्थ मेटल्स भी कहते हैं क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी के अंदर मौजूद है, इनको हम कहते हैं रेयर अर्थ मेटल्स। अब हम इनकी पढ़ेंगे कुछ जनरल करैक्टरिस्टिक्स, Lanthanides की पढ़ेंगे, उसके बाद में हम ActinidesBsc की पढ़ेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर या पोजीशन ऑफ पीरियोडिक टेबल, इसके अंदर हम पढ़ेंगे सबसे पहले जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है इनकी। तो दोस्तों जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से पहले आपको पता होनी चाहिए एलिमेंट्स, ये चौदह एलिमेंट्स होते हैं और इनके नाम होते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये इनके नाम है, ये है लैंथेनम, सीरियम, पैरासोडीमियम, नियोडियम। ये टोटल फोर्टीन एलिमेंट्स होते हैं। ये इसकी ट्रिक याद करने की, सीने पर नदियाँ प्रेम की समाई यूँ गुदगुदाई तब दिल हुआ अरे तुम पर यूँ ही लुट गए। ये अगर आपको ट्रिक याद है तो इनके आप सिंबल ईजिली याद कर सकते हो। ये एटॉमिक नंबर तो आपको पता है सत्तावन से स्टार्ट होकर ये सेवेंटी वन तक होते हैं। इसके साथ ही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इनकी लिख रखी है। अगर मैं जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो इनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है फोर एफ, एफ के अंदर एफ ऑर्बिटल के अंदर आपको पता होगा एक से चौदह तक इलेक्ट्रॉन्स फिल हो सकते हैं और डी के अंदर हो सकते हैं मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन्स डी के अंदर फिल हो सकते हैं और एस के अंदर मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन्स फिल कर सकते हैं हम। तो एफ में एक से चौदह तक हम इसके अंदर बढ़ते जाएंगे। डी के अंदर अगर मैं लैंथेनॉइड्स की बात करूँ तो फाइव डी के अंदर या तो कहीं पर आपको मिलेगा ज़ीरो इलेक्ट्रॉन्स या मिलेंगे वन इलेक्ट्रॉन्स, और जो सिक्स एस सेल है वो आपको कम्प्लीटली फील्ड मिलेगी दो इलेक्ट्रॉन्स के साथ।
आगे जो लिख रखा हमने जिनोन है ये, इसका एटॉमिक नंबर 54 होता है, इसको हम रेफरेंस के लिए यूज़ करते हैं ताकि इसके बाद हम जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन उसको छोटा कर कर लिख सके, आसानी से समझ में आ जाए। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ लैंथेनम की, लैंथेनम का एटॉमिक नंबर 57 होता है, उसकी अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूँ तो वो हो जाएगी five D one six S two. इसमें जो एफ का जो एक ऑर्बिटल होता है वो डी के अंदर चला जाता है, लेकिन इसके बाद में जैसे ही सीरियम का एटॉमिक नंबर 58 होता है उसके अंदर क्या होता है, डी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं जाता, एफ के अंदर चले जाते हैं दो के दो electron, four F two six S two, इसके बाद four F three six S two, four F four six S two, ऐसे ऐसे चलता जाएगा। इसके अंदर भी कुछ एक्सेप्शन है, जैसे ई यू यूरोपियम का एक्सेप्शन है, इसके अंदर four F four four F seven five D zero six S two, उसके बाद four F seven five D one आ गया, यहाँ पर फाइव डी वन आ गया सिक्स एस टू। होना तो ये चाहिए था फोर एफ एट आना चाहिए था, लेकिन क्या आया four F seven five D one, मतलब जो एक इलेक्ट्रॉन था वो डी के अंदर चला गया, क्योंकि जो हाफ फील्ड होते हैं, हाफ फील्ड ज़्यादा स्टेबल होते हैं और फुली फील्ड ज़्यादा स्टेबल होते हैं, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन है वो एफ में, एफ में जाने, उसमें एफ में जाने की बजाय डी में जाने की बजाय एफ में चला जाता है। ठीक है दोस्तों, ये ज़्यादा स्टेबिलिटी के कारण इसके दो एक्सेप्शंस है, एक तो इसका यूरोपियम एक्सेप्शन है और एक अगर मैं बात करूँ ये है ल्यूटेटियम, लास्ट वाला जो है वो इसका एक एक्सेप्शन है। अब यहाँ पर हम बात करें ऑक्सीडेशन स्टेट्स की। इससे पहले हमने देखा लैंथेनम के अंदर जो एक इलेक्ट्रॉन होता है वो डी के अंदर चला जाता है, वो इसलिए जाता है दोस्तों जो डी की जो एनर्जी होती है और जो एफ की एनर्जी होती है वो लगभग सेम होती है फोर एफ और फाइव डी के केस में, इसलिए जो इलेक्ट्रॉन होता है वो फाइव डी के अंदर चला जाता है। अगर हम बात करूँ ऑक्सीडेशन स्टेट्स की तो कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट्स है जो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स की वो है plus three, F block elements की नहीं, अगर लैंथेनोइड्स की बात करूँ तो प्लस थ्री इनकी कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट है, लेकिन इसके साथ साथ ये प्लस टू और प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो करते हैं। ये ऐसा इसलिए क्यों करते हैं, इसलिए शो करते हैं प्लस टू और प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट ताकि इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन वो स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाए और ये स्टेबिलिटी को अचीव कर ले कंपाउंड्स। जैसा कि they do so to obtain the stable F zero, F seven, F fourteen, मतलब ये जो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है एफ जीरो, एफ सेवन और एफ फोर्टीन, इनको अटेन करने के लिए एलिमेंट्स क्या करते हैं, प्लस टू और प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में भी एग्जिस्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पर एग्जाम्पल भी दे रखा है, सी ई और टी भी क्या है, प्लस फोर ऑक्सीडेशन एग्जिबिट करते हैं ताकि उनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो एफ जीरो और एफ सेवन हो जाए। इसी के साथ ई यू और वाई बी एग्जिबिट करते हैं प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट ताकि इनकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो एफ सेवन और एफ फोर्टीन हो जाए। एफ सेवन, एफ फोर्टीन और एफ जीरो क्या होती है, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो ये कलर भी शो करते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एलिमेंट्स है डिफरेंट डिफरेंट, ये इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट्स है, ये कलर है। कलर भी एलिमेंट्स तभी शो करते हैं जब इनके पास क्या होते हैं, अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं।
ये आप देख लीजिएगा, यहाँ पर एलिमेंट्स आपको याद करने पीछे जो ट्रिक थी उससे आपको कलर देखना है। कलर आपको बस ये पता होना चाहिए कौन कलर शो करता है कौन नहीं करता। The colour of lanthanoid ions arise due to absorption of light from the visible region. मतलब जो आयंस होते हैं लेंथेनॉइड के क्या करते हैं, वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं विजिबल रीजन से जो लाइट पड़ती है उनके ऊपर, तो वो जो रिजल्टिंग स्पेक्ट्रा हमें देखने को मिलता है वो फोर एफ लेवल के अंदर देखने को मिलता है, जिसको एफ एफ ट्रांजिशन भी कहते हैं, जिस वजह से जो लेंथेनॉइड है क्या करते हैं, कलर शो करते हैं। दोस्तों अब तक हमने Lanthanides की तीन करैक्टरिस्टिक्स, इनकी एटॉमिक रेडियाई, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट और कलर डिस्कस किया था। फोर्थ करैक्टरिस्टिक इनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़। जैसे कि हमने पीछे पढ़ा था, जो अनपेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिन एलिमेंट्स के पास वो क्या करते हैं, जैसा कि हमने देखा था दोस्तों जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स थे वो क्या करते थे, पैरामैग्नेटिक थे नेचर में, क्योंकि उनके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स थे। ऐसा ही केस Lanthanides के साथ भी होगा। All the lanthanides ion with the exception of L A plus three, L U three plus और C E plus four and Y B plus two, ये पैरामैग्नेटिक होते हैं, सारे पैरामैग्नेटिक होते हैं दोस्तों नेचर में, अगर हम इन चारों को छोड़ दे तो। ये पैरामैग्नेटिक इसलिए होते हैं, इनके पास क्या होते हैं, अनपेड इलेक्ट्रॉन होते हैं फोर एफ ऑर्बिटल के अंदर। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ये है, as we know the magnetic moment arise from two type of motion. मतलब जो मैग्नेटिक मोमेंट होती है वो टू टाइप की मोशंस पर डिपेंड करती है इलेक्ट्रॉन्स की। पहली तो होती है the spin of electron around its own axis produce magnetic moment, मतलब जो स्पिन होगी इलेक्ट्रॉन्स की खुद के ही एक्सिस के अराउंड उससे हमें मिलेगी स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट। और दूसरी जो होगी उनकी ऑर्बिटल मोशन जो इलेक्ट्रॉन करता है न्यूक्लियस के अराउंड। मतलब एक तो हमारे पास स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट तो मिलेगी हमें जो इलेक्ट्रॉन होता है वो खुद के ही एक्सिस पर रिवॉल्व करता है, जैसे कि अर्थ है। और दूसरा जो मिलता है हमें वो मिलता है ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट, वो मिलता है हमें जब वो इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है न्यूक्लियस के अराउंड। तो इससे हमें क्या मिल जाती है दोस्तों, दो मैग्नेटिक मोमेंट्स, मतलब दो मैग्नेटिक स्पिन मिल जाएगी। एक तो हो जाएगी स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट और दूसरी हो जाएगी ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट। इस पर टोटल मैग्नेटिक मोमेंट डिपेंड करेगी एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के केस में। तो the magnetic moment of the lanthanide is due to both the electron spin and orbital motion of electron. This may be calculated from the relation. उसके लिए फॉर्मूला होता है दोस्तों ये mu is equals to four S into में S plus one plus L into L plus one. ये फॉर्मूला है क्या निकालने का, ये फॉर्मूला है मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का। ठीक है दोस्तों, अगर मैं एस की बात करूं तो एस तो यहाँ पर मेरा स्पिन क्वांटम नंबर है, एल है ऑर्बिटल मोमेंटम क्वांटम नंबर। ये आपने क्लास प्लस वन और प्लस टू में ही पढ़ा था कैसे आप एल और एस को निकालते हो, ये आप देख लीजिएगा। अब हमने देखा था डी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या करते थे, सिर्फ स्पिन और स्पिन क्वांटम नंबर जो स्पिन होती है मैग्नेटिक मोमेंट ओनली वो शो करते थे। वो क्यों करते थे यहाँ पर हम रीज़न देख सकते हैं। जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, in D block elements the d orbitals are not well shielded from the environment and take part in the Bond formation with ligands due to the electric field of the ligands, the orbital motion of the electrons get restricted. D block elements के अंदर क्या होता था, जो डी ऑर्बिटल्स होते थे वो अच्छे तरीके से शील्डेड नहीं थे इन्वायरमेंट से, तो उससे क्या होता था, तो वो क्या करते थे, बॉन्ड फॉर्मेशन में पार्ट करते थे लिगेंड के साथ, मतलब लिगेंड के साथ क्या करते थे, बॉन्ड बनाते थे। इसकी वजह से क्या होती थी, due to the electric field of the ligand, ligand की इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से जो ऑर्बिटल मोशन थी वो रेस्ट्रिक्ट हो जाती थी। मतलब ऑर्बिटल मोशन तो कोई मेन रोल प्ले नहीं करती थी, बस स्पिन जो मोशन थी, स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट थी, वो मेन रोल प्ले करती थी। इसलिए जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स की जो हमने पढ़ी थी मैग्नेटिक मोमेंट, वो डिपेंड करती थी ओनली स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट पर। लेकिन एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के केस में डिपेंड करती है दोनों पर, स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट पर भी और ऑर्बिटल मैग्नेटिक मोमेंट पर भी। तो ठीक है दोस्तों, आज हमने पढ़ा चार प्रॉपर्टीज़ पढ़ ली हमने लैंथेनॉइड्स की। इससे अगली वीडियो में पांचवी प्रॉपर्टी पढ़ेंगे, उसके बाद लैंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन और एसिटोनॉइड्स। ठीक है दोस्तों, पढ़ते रहिएगा। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।